खबर है अंतागड की जहां अंतागड को जिला बनाने के लिए एक बार फिर से शेत्र के जन प्रतिनीदी शेत्रवासी और युवा अंदोलन की रापर चल पड़े हैं बीते कुछ सालों में अंतागड को जिला बनाने के लिए जमकर आंदोलन किया गया था जिसके चलते पूरम मुख्य मंत्री डॉक्टर रमन सिंग से मुलाकार भी की गई थी जिसमें पूरम मुख्य मंत्री के द्वारा अस्वस्थ किया गया था कि जब भी नई जिला बनाने की बारी आएगी तो अंतागड को पहले प्रात्मिकता भी दी जाएगी परन्तु अभी हाल ही में नई मुख्य मंत्री मानिनिय बुपेश भगेल के द्वारा पेंडरा गोरेला को नई जिला का दरजा दिया गया और अंतागड का नाम भी नहीं आया जिसमें एक बार फिर से अंतागड के शेत्रवासी अपने आपको ठगा महसूस कर रहे हैं जिसके चलते अंतागड शेत्र के जन प्रतिनी दी शेत्रवासी युवा वर्ग सभी आज अंतागड के सरकेट हाउस में एकत्र होकर अन्तागड को जिला बनाने के लिए शेतरी विधायक मानिनी अनूपनाग के द्वारा मुक्यमंत्री जी का ध्यानकर्शन करवाने का निरने लिया गया ब्रेटिश शासन काल से जब रायपूर जिला और बसर रियासत रहा करता था तब से अन्तागड को तहसील का दर्जा प्राप्त है जबकि इसके बाद असित्व में आए नरायनपूर कोंडा गाव आदी तहसीलों को जिला बना दिया गया है अन्तागड को जिला बनाने की मांग बहुत पहले से ही चल रही है परंतु अब अखबार के माध्यम से खबर आ रही है कि अन्तागड को चल कर फिर से भानु प्रताप्पूर को जिला बनाने की कवायद चल रही है जबकि भानू प्रतापपुर की माने तो मातर 50 km में कांकेर जिला आता है जबकि अंतागर से कांकेर की दूरी 85-90 km दूर है अंतागर के लॉस छोर कॉलर बहेंस्गाम की दूरी जिला मुख्याले से लगभग 130-140 km है अगर भानु प्रतापपुर को जिला बना दिया जाता है तो कॉलर भैंसगाम ताला बेडा की दूरी 70-80 किलोमेटर होगी मही अंतागर को जिला बनाया जाता है तो भानु प्रतापपुर भी 30 किलोमेटर होगी मही कॉलर भैंजगाव ताला भेडा को भी 30-35 किलोमीटर दूरी होगी वही अंतागड का शेत्रफल भानु प्रतापूर से बहुत बड़ा है साथ ही शिक्षक अस्तर भी माने तो भानु प्रतापूर में बहुत अच्छा है जबकि अंतागड उस मामले में बहुत पिछडा हुआ है इन सारे बातों को सोच विचार किया जाए तो अंतागड को जीला का दर्जा दिया जाना चाहिए अगर अंतागड को जिला बनाया जाता है तो राजे शासन की जो कल्यानकारी योशना है उसको भी जन जन तक पहुंचाने में काफी मदित साबित होगी ऐसा अंतागड की जनता का कहना है कि साफ सूत्रों में अंतागड के युवाओं का कहना है कि हमेशा से ही अंतागड को चला जाता है परन्तु इस बार अंतागड को चला गया तो अंतागड के शेत्रवासी शांत नहीं रहेंगे जिस प्रकार से अंतागड शेतर से अर्बो रुपियां का खनिश दोहन होते जा रहा है इससे साफ है कि अंतागड शेतर से सरकार को आमधनी हो रही है अगर ऐसे में सरकार अंतागर को चलती है तो शेतर की जनता चुप नहीं बैठेगी उग्रांदोलन करने पर मजबूर हो जाएगी जिले के बराबर होता है तो और जब राज्तांतर अंटागर इतना महत्पूर इस्थान हुआ करता था और इस खेद्र के लोगों को लगादार राज्तांतर में हो चाहता है जब जिस समय भूगल शाषन रहा अंग्रेज्ज जब शाषन कि तब भी है अंतागर इक रुख के स प्राटमिक शिच्छा का केंद्र हुआ करते हैं अर उसे समय अनुताइगर और राइपूर तहसीर हुआ करते हैं लेकिन मर्तमायन समय में अनुताइगर कहीं ने कहीं तिछड़ गया लेकिन सरकाद करते हैं J.B.D. banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace, Rajgarana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti Garden at J.B.D. Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए